ओम स्री गनेशाइन अमदोस्तो एस्टू समाधान यूट्यूग चैनल में आपका हाड़ दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 27 मई शनीवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन मेथुन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मिथुन राशी वालों के लिए शनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज बोजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो यदि आप वैवेशाय करते हैं या यदि आप नौकरी करते हैं तो निवेस के लिए भी आज आप अवसर ढूंड सकते हैं यह आपके आर्थिक निवेश के लिए अच्छा हो सकता है जिससे आपको आर्थिक लाब प्राप्त होने के अच्छे अफसर प्राप्त हो सकते हैं आज आपका भाग्य भी अच्छा साथ देगा तथा कामगाज के छेत्र में आपको अच्छी सफलता आज प्राप्त हो सकती है जैंदोस्तों चल अचल संपत्ती के द्रश्टी से भी निवेश करना आपके लिए आज बहुती अच्छा हो सकता है इसलिए समय और प्रस्तती को देखते हुए निवेश का भी आज अवसर तलासें तथा निवेश करें जिससे आपको कामयाभी अच्छी प्राप्त हो और आर्थिक इस्तिती आपकी काफी मजबूत हो दोस्तो साथ साथ कोई आप प्रतियासित आए या सायद विरास्त आपका इंतजार कर रही है इस आयका अच्छे से प्रियोग करें जैसे किसी यात्रा या ऐसी कतीविदी में जो आपके उदेश से का इसपस्ट अर्थ दें उन विचारों को लोगों को बताएं जो आपके दिमाग में हैं और इसके लिए जरूर रिशर्च करें अपने आसपास के लोगों से मिलें और अपने वरिष्ट को प्रबाबित करने के लिए सब्दों की अपनी निपुनता का प्रियोग करें अपने केरियर को बढ़ाने और कुछ पैसेवर योजना या रणनीतियां बनाने के लिए यह एक शांदार समय है आपके साथ ही और सेयोगी अभी आपकी अच्छी सलाहों को पहचानेंगे दोस्तो रचनात्मक कारों के प्रती आज आपका रुजान बढ़ेगा इस अवसर का आप लाब उठाएं और नए तरीके से काम करने का मौका हाथ से ना जाने दें अपनी रचनात्मकता से अपने घर को खूबसूरत बना सकते हैं अपनी कार चमता से दूसरों को आज आप प् दोस्तो घरेलू समस्याओं को दूर करने में ही आपका घरेलू विकास संभव है अन्यता परिसानिया बढ़ सकती हैं अपने आप पर भरोसा करें तथा अपने घर परिवार के सदस्यों पर भरोसा करें किसी अन्य व्यक्ति पर भरोसा ना करें अनावस्षक परिसानिया उत बनाए रखने का प्रत्न करें तथा एक दूसरे पर भरुसा करते हुए किसी भी कार्रे को करें अपने जिम्मेदारियों को निभाने का पूर्ण प्रियास करते हुए माता पिता से सम्मंद मधूर बनाए रखने का प्रियास करें ऐसे व्यक्ति के पास जाएं जिसे जरूत है जैसे आपके भाई बेहन माता पिता या पडोसी उन्हें सांती प्रदान करें यह समय सांसारिक और वहवारिक मामलों पर ध्यान केंद्रित करने का नहीं बलकि अपने दरश्टिकोन को बदलने और नए विचारों को सोचने का है बहुत से लोग आप से कई मांगी रख सकते हैं इससे आपका अधिकतर समय मल्टी टास्किंग में व्यत्तित होगा बस वही करते रहें जो आप कर रहे हैं और आपको जरूरी सफलता मिलेगी एक नुकसान या दुखद जो अभी सायद आपके परिवार को प्रबावित कर रहा हैं आपको बेचेन करेगा दोस्तो कार रभार की आज अधिकता से जरूरी कामों को आज समय पर नहीं दे पाएंगे इसलिए किरोध की आज अधिकता रहेगी नकारात्मक विचारों से दूर रहें और अधिकारियों से वाद विवाद करने से बचें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेनी वाली हैं दोस्तो आपको अपने प्रेम जीवन में आज समल कर चलना होगा क्योंकि जरासी भी बात बड़ी हो सकती है और उसका प्रभाब आपके प्रेम जीवन में नकारात्मक रूप से आ सकता है एक दोस्त के रूप में आपका साथ देगा दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन साबित होने वाला है इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवेशाई केरियर कैसा रहने वाला ह दोस्तो आज वैवेशाई के गतिविदियां सफल होंगी और कारोबार में धनलाव के इस्तिती रहेगी प्रॉपर्टी और सेयर भजार में निवेश करना अनलाबदायक रहेगा अनावाशक खर्च की भी अधिता रहेगी जिस पर आपको कंट्रोल करना पड़ेगा साती सा नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन अच्छा रहेगा विध्यार्तियों के लिए भी दिन आज का मिला जुला रहने वाला है दोस्तो आज आपके लिए वैपार से संबंदित किसी यात्रा पर जाने के भी योग बनेंगे टोट का चैरी से संबंदित कोई अ आमांदनी में अच्छी खासी व्रद्धी आपको आने वाले समय में देखने को मिल सकती हैं। दोस्तो बात कर लेती हैं जापका स्वास्त कैसा रहने वाला हैं। अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश हुपाय क्या हैं। और उस दीपक में आप कुछ दाने काली उड़त की दाल के भी डाल दें। और इसके बाद आप उस पीपल के व्रक्ष की साथ बार परिक्रमा भगवान शनिदेव के मंत्र मंत्र का जाप करते हुए अवश्य करें और साथ साथ अपनी मनों काम नहीं मांगें। आसानी से बनते चले जाएंगे। दोस्तो भगवान शनिदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैर शनिदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।